Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है Weekly Current Affairs 2024। फ्रेंड्स, यहाँ हम बात करेंगे पिछले वीक के यानी 15 से 21 जुलाई के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो पूरे वीक के हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पे कंप्लीट देखने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, World Youth Skills Day 2024 was celebrated on which day? बात करें यहाँ पे विश्व युवा कौशल दिवस की, ये किस दिन मनाया गया है? तो फ्रेंड्स, ये दिन सेलिब्रेट किया गया है फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को। ठीक है, याद रखिएगा 15 जुलाई को सेलिब्रेट किया गया है वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे। इस दिन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस दिन को कब प्रोक्लेम किया था? नवंबर 2014 में। अब बात करें 2024 की इसकी थीम क्या रही, तो थीम है इसकी youth skills for peace and development. तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, थीम भी एग्जाम में हम लोगों से पूछ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gitanas Nauseda was sworn in as a president of which country for a second 5 year term? तो गीतानास नौसेदा की बात करते हैं, दूसरे 5 साल के कार्यकाल के लिए किस देश के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली है? तो ये दूसरी बार जो है प्रेसिडेंट बने हैं लिथुआनिया कंट्री के। लिथुआनिया कंट्री जो है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं इसकी लोकेशन, कैपिटल है विल्नियस और करेंसी है यहाँ पे यूरो। अगला क्वेश्चन है, in July 2024 India and Bhutan agree to work together in the field of dash. अभी हाल ही में भारत और भूटान जो है किस क्षेत्र में मिलकर काम करने पर सहमत हुए हैं? Right answer is environment and climate change. तो दोनों कंट्रीज जो हैं एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज को लेके एक साथ जो है मिलकर काम करने पर दोनों कंट्री एग्री हुई। भूटान की बात करें फ्रेंड्स, तो भूटान की कैपिटल है थिम्पू, करेंसी है यहाँ पे नगुलट्रम और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं Tshering Tobgay. Next question, who announced the launch of the alien habitable worlds observatory hunting telescope? तो इसका नाम क्या है फ्रेंड्स टेलीस्कोप का? Habitable worlds observatory hunting telescope. और अभी इसके लॉन्च की घोषणा किसने की है? तो रिसेंट जो है इसकी अनाउंसमेंट किसने करी है? नासा ने। अच्छा, इस ऑब्जर्वेटरी की बात करें जो कि हैबिटेबल वर्ल्ड्स ऑब्जर्वेटरी के नाम से है, तो इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है to identify the numerous forms of biosignatures that are released by living things. तो जो लिविंग थिंग्स हैं, जो जीवित चीज़ें हैं, उनके द्वारा उत्सर्जित जो जैव चिन्ह हैं, उनके असंख्य रूपों की पहचान करना इसका उद्देश्य है। नासा की फ्रेंड्स बात करें तो नासा का पूरा नाम है National Aeronautics and Space Administration. NASA की स्थापना हुई थी 29 जुलाई 1958 को। हेडक्वार्टर है नासा का वॉशिंगटन डीसी में।
Next question, what is the name of the fund that the government will launch to support agriculture startups and agripreneurs? तो कृषि स्टार्टअप्स और जो कृषि उद्यमी है उनको समर्थन देने के लिए सरकार के द्वारा एक फंड देखिए शुरू किया गया और इस फंड का नाम क्या है? तो इस फंड को नाम क्या दिया है? एग्री श्योर। ये फंड जो है कृषि से रिलेटेड जो भी देखिए अगर कोई अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहता है, जो भी कृषि के उद्यमी हैं उनको इन्वेस्टमेंट के लिए, उनको इक्विटी अगर देने के लिए उनको सपोर्ट प्रोवाइड करेगा ये फंड, ताकि वो अपना स्टार्टअप जो है आगे से आ, मतलब उसको शुरू कर सके, उसको आगे बढ़ा सके। Next question, the government has decided to observe which date every year as a Samvidhan Hatya Diwas. हर एक साल देखिए संविधान हत्या दिवस मनाने का निर्णय किस तारीख को लिया गया है? तो 25 जून को हर एक साल मनाया जाएगा संविधान हत्या दिवस। 25 जून को क्यों चुना है? क्योंकि इस दिन जो है फ्रेंड्स इमरजेंसी लागू हुई थी हमारी इंडिया में। सो इमरजेंसी लागू हुई थी 25 जून 1975 को और कब तक रही थी इमरजेंसी? 21 मार्च 1977 तक। उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन थी? इंदिरा गांधी जी। इस इमरजेंसी को ऑफिशियली इशू किया था प्रेसिडेंट फ़खरुद्दीन अली अहमद ने। और किस आर्टिकल में इमरजेंसी का वर्णन किया गया, ये आर्टिकल भी याद रखिएगा जो कि है आर्टिकल 352। तो इसे 25 जून को चुना गया है संविधान हत्या दिवस के लिए। अगला question, Aparna passed away recently, who was she? So अभी हाल ही में देखिए फ्रेंड्स अपर्णा जो है इनका निधन हो गया, ये कौन थी? तो ये एक्ट्रेस थी। Next question, which state government has launched IT Saksham Yuva scheme 2024? So IT Saksham Yuva Yojana किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो इस योजना को शुरू किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने। इस योजना की बात करें तो इसके तहत employment will be provided to the youth who are graduate और post graduate applicants from IT background. भाई जो भी देखिए IT background से जो भी ग्रेजुएट होंगे, जो पोस्ट ग्रेजुएट होंगे, उन सभी युवाओं को रोजगार, रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा इस योजना के तहत। तो किसने शुरू किया है इस योजना को? हरियाणा सरकार ने। Next question, in which state is the world largest Ramayan temple Virat Ramayan Mandir being constructed? तो ये विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर होगा जिसका नाम रखा है विराट रामायण मंदिर, और ये किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो ये टेम्पल बनाया जा रहा है बिहार स्टेट में। ये जो टेम्पल है ना फ्रेंड्स, ये लगभग 3.67 लाख स्क्वायर फीट के क्षेत्रफल में, मतलब जो एरिया है उसमें फैला होगा। और इसी टेम्पल के प्रीमिसेस में there will be 22 temple जो कि शैव और वैष्णव जो गॉड एंड गॉडेस हैं उनको डेडिकेटेड होंगे। तो 22 टेम्पल होंगे इस एक टेम्पल के अंदर ही।
Next question, which of the following two state have emerged as a top performers in NITI Aayog Sustainable Development Goal India Index 2324? कौन से दो राज्य नीति आयोग के जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडिया का जो इंडेक्स है उसमें टॉप परफॉर्मर रही हैं? तो सबसे ऊपर रही हैं उत्तराखंड और केरल स्टेट। बॉटम पोजीशन पे कौन सा स्टेट रहा है ये भी याद रखिएगा, तो बॉटम पे आया है इसमें बिहार। अच्छा, अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो कौन सा यूटी है जिसने सबसे अच्छा परफॉर्म किया, तो वो है friend Chandigarh. Next question, who has been appointed as the executive director of the United India Insurance Company Limited? United India Insurance Company Limited के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर सुनीता गुप्ता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won women single title at the Wimbledon Open 2024? So Wimbledon Open में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर है बारबरा क्रेजिकोवा। विंबलडन जो है फ्रेंड्स ये टेनिस के जो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं उसमें तीसरा जो है टूर्नामेंट हमारा होता है विंबलडन। विंबलडन टूर्नामेंट में मेंस सिंगल का विनर कौन रही हैं? कार्लोस एल्कराज। मिक्स्ड डबल्स में विनर रही हैं हुई सी हुई एंड जैन जेलेंस्की। इसके बाद देखिए वुमेन्स डबल्स में कौन-कौन विनर है? टेलर टाउनसेंड और कैटरीना सिनियाकोवा। मेंस डबल्स के विनर हैं हेनरी पैटन और हैरी हेलियोवारा। तो हमें यहाँ पे सारे विनर्स याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में हमसे कोई सा भी पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। क्वेश्चन है, in July 2024 K P Sharma Oli was sworn in as the Nepal prime minister for the dash time. तो के पी शर्मा ओली ने अभी हाल ही में नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। चौथी बार ये बने हैं यहाँ के प्राइम मिनिस्टर। नेपाल जो है फ्रेंड्स इंडिया की नेबरिंग कंट्री है, कैपिटल यहाँ की है काठमांडू, करेंसी है नेपालीज रुपी, प्रेसिडेंट है रामचंद्र पौडेल और प्राइम मिनिस्टर कौन बन गए हैं? के पी शर्मा ओली। इन्होंने रिप्लेस किया है पुष्प कमल दहल जी को। अगला question, which of the following has launched the gear shift challenge as a part of the E fast India initiative? Gear shift जो चैलेंज है देखिए इसे लॉन्च किसने किया है? तो इसे नीति आयोग ने जो है फ्रेंड्स लॉन्च किया है। नीति आयोग जो है इसका पूरा नाम है national institute institution for transforming India. स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 को, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। चेयरपर्सन है नरेंद्र मोदी जी, वाइस चेयरपर्सन है सुमन के बेरी और सीईओ का नाम है V B R Subrahmanyam.
Next question, India will organise the World Audio Visual and Entertainment Summit from 20 to 24 November in which state? Bharat जो है 20 से 24 नवंबर तक विश्व ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में करेगा? तो इंडिया इसे ऑर्गेनाइज करेगा गोवा स्टेट में। अगला क्वेश्चन है खारची पूजा जो कि एक एंशिएंट फेस्टिवल है, हर एक साल कौन से स्टेट में ये सेलिब्रेट किया जाता है? खारची पूजा जो है फ्रेंड्स ये मनाया जाता है कहाँ पे? त्रिपुरा स्टेट में। ये एक एंशिएंट फेस्टिवल है त्रिपुरा का और ये यहाँ की जो रिलीजियस हेरिटेज है यानी जो धार्मिक विरासत है और यहाँ का जो कल्चर है उससे बहुत ही ज़्यादा गहराई से जुड़ा हुआ है ये फेस्टिवल। और इस बार इस फेस्टिवल की थीम रखी गई है green is the future. Next question, which state opened its first bird gallery to promote conservation? किस राज्य ने संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए अपनी पहली पक्षी गैलरी खोली है? तो ये ओपन की है किसने? उत्तराखंड स्टेट ने। तो research wing of Uttarakhand forest department जो है इसने उत्तराखंड की पहली बर्ड गैलरी जो है इसको जो है स्टेबलाइज्ड किया। और ये खोली कहाँ पे है? तो उत्तराखंड में भी देखिए देहरादून में नेचर एजुकेशन सेंटर है, वहाँ पे इस गैलरी को ओपन किया गया है। इस गैलरी में उत्तराखंड की जो भी देखिए बर्ड्स हैं, जो पक्षी हैं, उनकी एक उनकी हाई रेजोल्यूशन इमेज जो है यहाँ पे शोकेस होगी। तो जितने भी यहाँ पे विजिटर्स आएंगे वो अच्छे से जो हैं, जो भी बर्ड्स हो गए देखिए उनकी जो स्पीशीज़ हो गई या जो है उनको बहुत अच्छे से उनकी इमेजेस यहाँ पर वो देख पाएंगे और जान पाएंगे। नेक्स्ट देखिए, dash partners with Steel Authority of India Limited to provide loan facilities. तो किस बैंक ने जो है सेल जो है इसके साथ में अभी पार्टनरशिप की है लोन फैसिलिटीज़ के लिए? तो सही आंसर है Punjab National Bank. Punjab National Bank की स्थापना हुई थी 19 मई 1894 को, हेडक्वार्टर है दिल्ली में और एमडी सीईओ हैं Atul Kumar Goyal. SAIL friend SAIL की बात करें Steel Authority of India Limited की, तो इसकी स्थापना हुई थी 19 जनवरी 1954 को, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और चेयरमैन है अमरेंदु प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, in July 2024 who has been appointed as a chairman and managing director of BSNL? BSNL जो है भारत संचार निगम लिमिटेड, अभी इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? सही आंसर है रॉबर्ट रवि। बीएसएनएल की स्थापना हुई थी 15 सितंबर 2000 को, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the managing director and CEO of the Paytm Payments Bank? Paytm Payments Bank के प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इस पे अपॉइंट हुए हैं कौन? अरुण बंसल। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हैं तो सभी एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट ई बुक्स जो हैं हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। इन सभी ई बुक्स में फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं, तो यहाँ आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपकी एग्ज़ाम रिलेटेड। Current Affairs की काफ़ी सारी eBooks अवेलेबल हैं, जैसे मंथली भी हैं या जैन टू मई की, यानी जो फा-, फाइव मंथ की Current Affairs की eBooks हैं, तो इस तरह से most most important e books हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। तो आप इजीली हमारी वेबसाइट को देखिए, सर्च करें गूगल पे, आप वहाँ से इन eBooks को ईजिली बाय कर सकती हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको आज का हमारा ये Weekly Current Affairs का सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए। To which country has Subhash Prasad Gupta been appointed as India's next ambassador? Subhash Prasad Gupta जो हैं ये किस देश में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो ये कहाँ पे अपॉइंट हुए हैं? सूरीनाम कंट्री में। सुभाष प्रसाद गुप्ता जो हैं ये 2006 बैच के जो हैं फॉरेन सर्विस ऑफिसर हैं। अगला क्वेश्चन है, which, which states community managed natural farming programme has been awarded the prestigious Gulbenkian prize for humanity 2024? 2024 का प्रतिष्ठित मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार से कौन सी स्टेट का जो community, uh, managed natural farming programme है उसे सम्मानित किया गया है? तो ये प्राइज़ मिला है आंध्र प्रदेश को। अगला question, who which country has won the Copa America 2024 title by defeating Colombia? तो इसमें उन्होंने कोलंबिया को हराया है और कोपा अमेरिका 2024 का खिताब जीता है अर्जेंटीना ने। ठीक है, तो अर्जेंटीना ने किसे हराया है ये भी याद रखेंगे फ्रेंड्स। तो अर्जेंटीना ने डिफीट किया है कोलंबिया को। तो ये अर्जेंटीना का सोलहवां जो है कोपा अमेरिका टाइटल है। अगला question, which of the following country will host the first Olympics e sports games in 2025? निम्नलिखित में से कौन सा देश 2025 में पहले ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम्स की मेजबानी करेगा? Answer is UAE. Next question है, which has defeated England to win its fourth UEFA Euro title? किसने इंग्लैंड को हराकर अपना चौथा यूईएफए यूरो खिताब जीता है? तो ये टाइटल जीता है किसने? स्पेन ने। और स्पेन ने जो है इसमें डिफीट किसे किया है? इंग्लैंड की टीम को इसमें हराया है। इसमें देखिए स्पेन ने इससे पहले भी जो है टाइटल्स जीते हैं, अ, यूईएफए यूरो टाइटल कब कब? 1964, 2008 और 2012 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which team won the world championship of legends title? तो किस टीम ने वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स का खिताब जीता है? ये टाइटल जीता है इंडिया चैंपियंस ने। इंडिया चैंपियंस ने जो है इसमें किसको हराया फाइनल में? पाकिस्तान को। जो वर्ल्ड चैंपियंस ऑफ लेजेंड्स है, देखिए ये एक टी ट्वेंटी टूर्नामेंट है जो कि रिटायर्ड इंटरनेशनल क्रिकेटर्स के द्वारा खेला जाता है। इस बार छः टीम्स इसमें पार्टिसिपेट किया था उन्होंने, England, Australia, India, Pakistan, South Africa and West Indies ने। अगला question, World Day of International Justice 2024 was celebrated on which day? विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस किस दिन मनाया गया है? तो ये दिन सेलिब्रेट किया गया है 17 जुलाई को। इस दिन की फ्रेंड्स बात करते हैं तो स्थापना हुई थी 17 ऑफ जुलाई 1998 में। अगला question, a global conference on space research kicked off in which country to foster international scientific research in space? अंतरिक्ष में देखिए अनुसंधान, जो, जो, जो भी अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक अनुसंधान है उन्हें बढ़ावा देने के लिए अंतरिक्ष अनुसंधान पर जो वैश्विक सम्मेलन है ये किस देश में शुरू हुआ है? तो ये सम्मेलन स्टार्ट हुआ है कहाँ? साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया की फ्रेंड्स कैपिटल सियोल है, करेंसी है यहाँ पे South Korean won, prime minister हैं हान डक सू और प्रेसिडेंट हैं यून सियोक रियोल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country will host second Asia Pacific ministerial conference on civil aviation? So नागरिक विमानन पर दूसरा जो एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन है, ये सम्मेलन जो है फ्रेंड्स 11 से 12 सितंबर को होने वाला है। और कौन सी कंट्री इसकी मेज़बानी करेगी? तो ये सम्मेलन होगा कहाँ पे फ्रेंड्स? इंडिया में। और ये कौन सा एडिशन है इसका? देखिए इस, अ, इस कॉन्फ्रेंस का ये दूसरा एडिशन है। इससे पहले जो फर्स्ट एडिशन था ये ऑर्गेनाइज किया गया था फरवरी 2018 में और कहाँ पे हुआ था ये कॉन्फ्रेंस? बीजिंग में। अगला question, India signed MOU with which of the following to implement for community development project? Bharat ने चार सामुदायिक विकास परियोजनाओं को लागू करने के लिए किसके साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किसके साथ किया है? मार्शल आइलैंड्स के साथ। Next question, which of the following countries have joined hands to develop long range cruise missile? किस देश ने लंबी दूरी की क्रूज मिसाइल विकसित करने के लिए हाथ मिलाया है? तो यहाँ पे चार कंट्रीज है जो कि एक साथ आई हैं, पोलैंड, जर्मनी, इटली और फ्रांस।
नेक्स्ट है which IIT and Prasar Bharati host the two day robot competition, और इस कंपटीशन का नाम है डी डी रोबोकॉन इंडिया 2024 और ये कंपटीशन कहाँ पे होगा? दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में। इस कॉन्फ्रेंस में बात करते हैं, देखिए दो दिन की जो ये, अ, एक तरीके से कंपटीशन है, देखिए इसमें कौन सी आईआईटी ने इसे होस्ट किया है, तो आईआईटी का नाम है आईआईटी दिल्ली ने। नेक्स्ट है in which city will Eastern India's first university for disabled student be opened. विकलांग छात्रों के लिए पूर्वी भारत का जो पहला विश्वविद्यालय है किस शहर में खोला जाएगा? तो फ्रेंड्स ये जो यूनिवर्सिटी है ये ओपन होगी कहाँ पे? रांची सिटी में। अब इस यूनिवर्सिटी में देखिए इस तरह से एजुकेशन होगी कि जो डिसेबल स्टूडेंट्स हैं उनकी पूरी जो आवश्यकता है उसको ध्यान में रखा जाएगा और उसके अकॉर्डिंग जो है उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो जितने भी डिसेबल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्पेशल कोर्सेज हैं यहाँ पे, उनके एजुकेशनल इक्विपमेंट्स की व्यवस्था यहाँ पे अच्छे से की गई है। Next question, state award to teachers and head of the school scheme will be launch by which state. शिक्षकों और स्कूल प्रमुखों को राज्य पुरस्कार योजना किस राज्य द्वारा शुरू की जाएगी? तो इस योजना को शुरू किया है हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। अब इस योजना का उद्देश्य क्या है देखिए, तो इसका उद्देश्य है स्टेट में जो टीचर्स हैं उनके द्वारा जो भी देखिए एक्सेप्शनल सर्विस दी जाती है, जो भी असाधारण सेवा उनको दी जाती है, उसी सर्विस को मान्यता देना और उनको ऑनर करना जो है इसका मेन उद्देश्य है। Next question, who has been appointed as a new chief justice of the Himachal Pradesh High Court? Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के जो है नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर इज राजीव शकधर को। इन्होंने रिप्लेस किसे किया है? M S Swami, M S Ramchandra Rao की जगह पर जो है ये अपॉइंट हुए हैं। अगला क्वेश्चन है who has won the gold sand master award with a gold medal at the international sand sculpture championship, और ये चैंपियनशिप हुई थी सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में। तो गोल्ड मेडल के साथ में गोल्डन सैंड मास्टर पुरस्कार किसने जीता? तो ये जीता है प्राइज सुदर्शन पटनायक ने। सुदर्शन पटनायक इंडिया से एकमात्र इसमें पार्टिसिपेंट थे जिन्होंने क्रिएट की 12 feet high and Rath of the Mahaprabhu Jagannath. तो महाप्रभु जगन्नाथ का 12 फीट ऊंचा रेत का रथ इन्होंने जो है इसमें बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country will host the annual conference of the International Cricket Council. तो ये कॉन्फ्रेंस 19 जुलाई को स्टार्ट हो गई है और कब तक चलेगी? 22 जुलाई तक। तो आईसीसी की जो ये एनुअल कॉन्फ्रेंस है कहाँ पे हो रही है? तो इस बार इसे होस्ट कर रहा है श्रीलंका। थीम क्या है इस बार की? Capitalising on the Olympic opportunity.
आईसीसी जो है इसकी फॉर्मेशन हुई थी 15 जून 1909 को, हेडक्वार्टर है दुबई में, चेयरमैन है ग्रेग बार्कले, डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा, सीईओ का नाम है जॉफ एलार्डिस, जनरल मैनेजर है वसीम खान और मेंबर्स हैं 108। अगला क्वेश्चन है International Nelson Mandela Day was celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस किस दिन मनाया गया? तो 18 जुलाई को फ्रेंड्स ये मनाया गया है। नेल्सन मंडेला जी की बात करें तो ये फ्रेंड्स, अ, साउथ अफ्रीका के पहले डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड ब्लैक प्रेसिडेंट रहे। साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट रहे थे ये 1994 से लेके 1999 तक। पहली बार जो है नेल्सन मंडेला जी के 92 बर्थडे पर सेलिब्रेट किया गया था नेल्सन मंडेला डे। और 2024 की थीम है it's still in our hands to combat poverty and inequality. अगला क्वेश्चन है पॉल कागमे चौथी बार जो है किस कंट्री के प्रेसिडेंट चुने गए हैं? पॉल कागमे जो है फ्रेंड्स ये रवांडा कंट्री के चौथी बार चुने गए हैं राष्ट्रपति। रवांडा कंट्री जो है फ्रेंड्स यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लोकेटेड है, कैपिटल है यहाँ की किगाली और करेंसी है रवांडन फ्रैंक। अगला क्वेश्चन है which country will host the board of the loss and damage fund? हानि और क्षति कोष के बोर्ड की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसे होस्ट करेगा Philippines. Next question, Robert Metsola has been elected president of the European Parliament for a second term. She is from which country? Robert Metsola जो हैं ये दूसरी बार जो है यूरोपीय संसद की अध्यक्ष चुनी गई हैं और ये बिलोंग करती हैं माल्टा कंट्री से। यूरोपियन, अ, यहाँ पे बात करें यूनियन की तो इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट नवंबर 1993 में, हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है और मेंबर्स हैं 27। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, exercise pitch black. Pitch black जो एक्सरसाइज है कौन सी दो कंट्रीज के बीच में आयोजित की गई है? तो फ्रेंड्स पिच ब्लैक अभ्यास किस किस के बीच में हुआ है? इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच। ये जो एक्सरसाइज है ये 12 जुलाई को शुरू हो गई थी और कब तक चलेगी? 2 अगस्त तक। इस बार इस एक्सरसाइज को होस्ट कर रहा है रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स और इसमें इंडिया का S U thirty M K I जो एयरक्राफ्ट है उसने पार्टिसिपेट किया है। अगला question, which country launched trial operation of the world first three D printed Abra? किस देश ने विश्व के पहले थ्री डी मुद्रित अब्रा का परीक्षण संचालन शुरू किया है? तो इसे शुरू किया है यूएई कंट्री ने। आबरा जो है ना फ्रेंड्स, ये लकड़ी से बनी एक ट्रेडिशनल बोट है और लोगों को फेरी की तरह जो है यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक लोगों को ले जाने का काम करती है।
Next question, Arzu Rana Dev appointed as a foreign minister of which country? देश की देखिए विदेश मंत्री कौन अपॉइंट हुई है? आरजू राणा द्वे, और किस देश में अपॉइंट हुई है ये? नेपाल में। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है friends Nepalese rupee. Next question, which company in collaboration with agri solutions provider Gram Unnati has announced the launch of project Mango Unnati? तो प्रोजेक्ट का नाम क्या है? मैंगो उन्नति, और इसके लॉन्च की घोषणा किसने की है? कोका कोला इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launched Skill India digital hub portal? किसने लॉन्च किया है friends skill India digital hub portal को? इसको शॉर्ट में कहा गया है सिद्ध, और इस पोर्टल को लॉन्च किया है जयंत चौधरी ने। फ्रेंड्स इस, इस पोर्टल का देखिए प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसका मुख्य उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि जितने भी बेनिफिशरीज हैं, जो भी लाभार्थी हैं, उनको सभी योजनाओं के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो। नेक्स्ट है doctor Jitendra Singh has inaugurated Asia's first health research related pre clinic network facility in which city has it been inaugurated? तो फ्रेंड डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लॉन्च की है, देखिए इनॉग्रेट की है एशिया की पहली हेल्थ रिसर्च फैसिलिटी को, और कौन से शहर में किया है इसको? फरीदाबाद में। नेक्स्ट है which state government e Swasthya Dham portal in now integrated with the centre's Ayushman Bharat digital mission? किस राज्य सरकार का जो ई स्वास्थ्य धाम पोर्टल है उन्होंने अब केंद्र के आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ में एकीकृत हो गया है ये, और यहाँ पे किस स्टेट की बात हो रही है? उत्तराखंड स्टेट की। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट्स का जो department of health and family welfare है उन्होंने इस पोर्टल को लॉन्च किया है जिसका नाम है ई स्वास्थ्य पोर्टल। अगला question, Nallathambi Kalaiselvi has been appointed as a director general for the second time in which of the following organisation? तो नल्लाथम्बी कलाई सेल्वी जो है फ्रेंड्स के संगठन में दूसरी बार बनी है ये डायरेक्टर जनरल। तो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है फ्रेंड्स? यहाँ पे आंसर है council of scientific and industrial research. अगला क्वेश्चन देखिए, who became the first Indian to be selected for the Hans von Hentig award? Hans von Hentig पुरस्कार के लिए चयनित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? Answer is K Chockalingam. Retired professor हैं ये विक्टिमोलॉजी के, के चोकलिंगम, और ये बिलोंग करते हैं कौन सी स्टेट से, ये ज़रूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, तमिलनाडु से ही। और इन्हें इन्होंने जीता है हैंस वॉन हेंटिंग अवार्ड।
अगला क्वेश्चन है, in which country was India's first overseas Jan Aushadhi Kendra inaugurated? Bharat का देखिए जो पहला विदेशी जन औषधि केंद्र है किस देश में खोला गया है? तो ये ओपन हुआ है मॉरिशस में। जन औषधि केंद्र की बात करें फ्रेंड्स, तो ये जो केंद्र होते हैं ना, इनको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि इसमें जो मेडिसिन्स होती हैं वो बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिलती हैं, बहुत ही उचित मूल्य पर जो है जेनरिक दवाएं उपलब्ध कराना जो है इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the full form of recently launched N E race portal? ये पोर्टल जो है फार्मर्स के लिए लॉन्च किया गया है, जो नॉर्थ ईस्ट के किसान हैं उनके लिए। तो एन ई रेस इसका पूरा नाम है north east region agri commodity e connect. ये जो फ्रेंड्स पोर्टल कह लीजिए इसकी एक एप्लीकेशन भी है। तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका मेन उद्देश्य है एग्रीकल्चर और जितने भी हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट हैं जैसे कि स्पाइसेस हो गए, फ्रूट्स, वेजिटेबल, पल्सेस, सीरियल्स और जो भी माइनर फॉरेस्ट हैं उन सभी उत्पादों का समर्थन देना इसका उद्देश्य है। अगला question friends, who inaugurated the Thane Borivali twin temple? Thane Borivali twin सुरंग का उद्घाटन किसने किया है? सही आंसर है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। अब बात करें फ्रेंड्स थोड़ा सा इस टनल के बारे में जो कि थाने से बोरीवली बनी है। ये इंडिया की लॉन्गेस्ट और सबसे लार्जेस्ट अर्बन टनल है, यानी सबसे बड़ी ये शहरी सुरंग है। कितने किलोमीटर लंबी है ये? 11.8 किलोमीटर की। Next question, which state government has launched Mukhyamantri Yuva Karya Prashikshan Yojana? किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना शुरू की? इस योजना को शुरू किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। अब देखिए इस योजना की बात करें, क्या है ये योजना, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका मेन उद्देश्य है वैल्यूएबल इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ को प्रोवाइड करना। जो भी देखिए यूथ हैं उन सभी यूथ यंग जो इंडिविजुअल हैं उनको जो भी इसेंशियल स्किल्स हैं, जो आवश्यक कौशल हैं, उनसे लेस करना और उन्हें कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट जो है उसमें एम्प्लॉयमेंट जो एम्प्लॉयबिलिटी है, रोज़गार क्षमता है, उसको भी एनहेंस करना, बढ़ाना इसका उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने लॉन्च की है 444 डेज की टर्म डिपॉजिट स्कीम जिसका नाम है अमृत वृष्टि? अमृत वृष्टि जो है ये योजना शुरू की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। अगला question, recently who has been appointed as a new Indian ambassador to USA? हाल ही में अमेरिका में नए भारतीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है विनय मोहन क्वात्रा को।
इसके बाद है next question, K Paul Thomas has been appointed as a MD and CEO which bank? तो के पॉल थॉमस को तीन साल के लिए किस बैंक का एमडी सीईओ नियुक्त किया गया है? तो ये अपॉइंट हुए हैं E S A F small finance bank में। ई एस ए एफ जो है फ्रेंड, इसकी स्थापना हुई थी tenth of March two thousand seventeen में। हेडक्वार्टर है इसका थ्रीसुर केरला में। एम डी सी ओ हैं पॉल थॉमस के और चेयरपर्सन है पी आर रवि मोहन। अगला question, who has been named sub regional representative for South Asia by the Asian Paralympic Committee? एशियाई पैरालंपिक समिति ने दक्षिण एशिया के लिए उप क्षेत्रीय प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया है? Right answer is Deepa Malik को। बात करें फ्रेंड्स एशियन पैरालंपिक कमेटी की, तो इसकी स्थापना 30 अक्टूबर 2002 को हुई है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई यूएई में। नेक्स्ट एक एक बुक का नाम है जिसका टाइटल है power within the leadership legacy of Narendra Modi. तो ये बुक किसने लिखी है? इस पुस्तक के लेखक हैं doctor S Balasubramaniam. Next question, where will the women's Asia cup 2024 be held? इस बार फ्रेंड्स 2024 में महिला एशिया कप है कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये कहाँ पे होगा फ्रेंड्स? श्रीलंका में। कौन सा एडिशन होगा? तो इस बार वुमेन्स एशिया कप का नाइन्थ एडिशन होगा जिसमें एट टीम्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी। नेक्स्ट है, what is the name of the upskilling programme launched by the National Film Development Corporation and Netflix for voice over artist in India? Bharat में देखिए वॉइस ओवर जो कलाकार हैं उनके लिए राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम और नेटफ्लिक्स के द्वारा शुरू किए गए अपस्किलिंग कार्यक्रम का नाम क्या है? तो इसका नाम है द वॉइस बॉक्स। इसके बाद है which state which space scientist जिनको ऑनर किया गया है S C O S P A R Harry Massey award से। तो अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के द्वारा कॉस्पर हैरी मैसी पुरस्कार से किस अंतरिक्ष वैज्ञानिक को सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया है प्रहलाद चंद्र अग्रवाल ने। प्रहलाद चंद्र अग्रवाल जी देखिए फ्रेंड्स एकमात्र जो है या कह लीजिए पहले इंडियन रेसिपिएंट बने हैं इस अवार्ड को जीतने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है केविन क्विंटल जो कि भी हाल ही में न्यूज़ में रहे थे कौन से स्पोर्ट्स से जुड़े हैं? तो केविन क्विंटल की बात करें तो ये किससे जुड़े हैं? शॉर्ट सॉरी ये जुड़े हैं फ्रेंड्स रेसिंग से, ठीक है। इनका नाम क्या है? Kevin Quintal. अब इन न्यूज़ में क्यों रहे थे देखिए, तो ये पहले इंडियन राइडर जो है बन गए हैं जो कि पार्टिसिपेट करने वाले किया है जिन्होंने वर्ल्ड सुपर बाइक चैम्पियनशिप में। तो विश्व सुपर बाइक चैम्पियनशिप में भाग लेने वाले पहले भारतीय राइडर कौन बने? Kevin Quintal.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the author of the book? Book का नाम क्या है? Tantra on the edge. Recently इस बुक को जो है Oxford book store art book prize इसने जीता है। ठीक है, तो यहाँ हम बात करें कि इस बुक के ऑथर कौन है, आंसर होगा मधु खन्ना। अगला क्वेश्चन देखिए, how many athlete from India will participated in the upcoming Paris Olympics? Paris Olympics देखिए 26 जुलाई को स्टार्ट होंगे फ्रेंड्स और चलेंगे कब तक? 11 अगस्त तक। तो आने वाले पेरिस ओलंपिक्स में भारत के कितने एथलीट उसमें भाग लेंगे? टोटल अगर बात करते हैं भारत के 117 एथलीट जो हैं पेरिस ओलंपिक्स में भाग लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which IPL is set to establish a new cricket academy in Sydney? कौन सी आईपीएल की टीम है जो कि सिडनी में एक नई क्रिकेट अकादमी स्थापित करने जा रही है? तो आईपीएल टीम का नाम है चेन्नई सुपर किंग्स। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, नेशनल फुटबॉल डे कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय फुटबॉल दिवस हर एक साल मनाया जाता है 19 जुलाई को। Next question, world listening day, विश्व श्रवण दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इस बार वर्ल्ड लिसनिंग डे की बात करें 18 जुलाई को मनाया जाता है और इसकी थीम क्या है? Listening to the wave of sound. तो ये जो है इस बार की थीम रही है। अगला question, president Draupadi Murmu has appointed justice N Kotiswar Singh and justice R Mahadevan as the जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। अभी फ्रेंड्स प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रूप में यहाँ पे दो अपॉइंटमेंट की हैं, एन कोटेश्वर राव को, न्यायमूर्ति आर महादेवन को। क्वेश्चन में पूछा है कि इस अपॉइंटमेंट के बाद जो ये दो अपॉइंटमेंट्स हुए इनके बाद जजेस सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या बढ़कर कितनी हो जाएगी? तो इनके अपॉइंटमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट में जजेस की संख्या हो जाएगी 34। नेक्स्ट है, which of the following has launched savings first product for retail investors? तो निम्नलिखित में से किसने खुदरा निवेशकों के लिए सेविंग्स प्लस उत्पाद लॉन्च किया है? तो किस कंपनी ने लॉन्च किया है इसे? Bajaj finance asset management. तो ये थे फ्रेंड्स हमारे आज के जो हैं Weekly Current Affairs के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब फ्रेंड्स मैं आप लोगों का एक टेस्ट लेने वाली हूँ जिसमें हम दो क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे। पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन है हमारा, खारची पूजा जो है ये एक एंशिएंट फेस्टिवल है यानी प्राचीन त्योहार है और किस स्टेट में ये मनाया जाता है?
Second question, the government has decided to observe the dash every year as Samvidhan Hatya Diwas. तो अब हर एक साल संविधान हत्या दिवस किस दिन मनाया जाएगा? तो ये हैं फ्रेंड्स हमारे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनके आंसर फ्रेंड्स आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स इसके अलावा देखिए, अगर आप हमारी कोई भी ई बुक को बाय करना चाहते हैं, सभी ई बुक्स में देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो ये सभी ई बुक्स आपको हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल मिल जाएंगी। वेबसाइट को आप डायरेक्ट जो है फ्रेंड्स गूगल पर सर्च करें W W dot Ravi books P D F dot com. तो इस तरह से फ्रेंड्स आप हमारी सभी इंपॉर्टेंट ई बुक्स को बाय कर सकती हैं। तो ये था फ्रेंड्स आज का हमारा इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs का सेशन। अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching this video.